नमस्कार, मैं हूं अमित कटोच। स्वागत है आपका आपके अपने channel Hp Amit Education में। एजुकेशन फील्ड की हर बड़ी अपडेट आपको इस चैनल के ऊपर देखने को मिलती है, तो जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Himachal Pradesh public service commission से एक बड़ी अपडेट तीन मई 2023 को आई है। स्टेप बाय स्टेप पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाएगी। इसमें क्या आपको फ़ायदा होने वाला और क्या आपको नुकसान होने वाला है, पूरी जानकारी आपको इसमें दी जाएगी। सबसे पहले हम क्लास सी की पोस्टों की बात करें तो क्लास सी में हिमाचल कैडर की सबसे ज़्यादा पोस्टें आती हैं, जिसमें हम एजुकेशन फील्ड की बात करें तो एलिमेंट्री डिपार्टमेंट पूरा ही क्लास सी में आता है। मोस्टली जो भी टीचिंग कैडर की पोस्टें रहती हैं, जिसमें J U T, C N B, D M, T G T जो कि एलिमेंट्री से जो है उनके एग्ज़ाम कंडक्ट होते हैं। इसके साथ साथ हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो लेक्चर कैडर की पोस्टें होती हैं वो भी क्लास सी में ही आती हैं। इनके अलावा मोस्टली सभी क्लरिकल एग्ज़ाम्स, चाहे वो हाई कोर्ट से हों चाहे वो किसी डिपार्टमेंट से हों, इसके साथ साथ जो I T, clerk, police, forest, ये मोस्टली जो पोस्टें हैं क्लास सी में ही आती हैं। और इसके अलावा जो ऑफिसर कैडर की पोस्टें होती हैं वो क्लास वन क्लास टू में ही आती हैं। पहले पब्लिक सर्विस कमीशन जो है वो क्लास वन क्लास टू की पोस्टों ही कंडक्ट करवाता था और कुछ क्लास सी में भी जो है वो पोस्टें कंडक्ट करवाता था। तो अभी ऑलमोस्ट सारी ही जो न्यू recruitment है वो सारी पब्लिक सर्विस कमीशन से यहाँ पर कंडक्ट करवाई जाएगी जब तक न्यू कमीशन नहीं आता है, क्योंकि न्यू कमीशन की भी बात यहाँ पर चली हुई है। उसके ऊपर जो है एक बैठक हो चुकी है और दूसरी बैठक जो है वो इसी मंथ बाईस मई को होगी। तो उसमें क्या निर्णय लिया जाएगा कि न्यू कमीशन कब तक आ जाएगा, वो सारी अपडेट आपको जब कुछ दिनों में देखने को मिलेगी। बट जो अपडेट पब्लिक सर्विस कमीशन ने यहाँ पर प्रोवाइड करवाई है उसको हम डिटेल में यहाँ पर डिस्कस करते हैं। ये जो नोटिफिकेशन है इसमें ये सबसे पहले कहा गया है कि जो अपकमिंग recruitment होगी उसमें तुरंत प्रभाव से ये जो निर्णय है इम्प्लीमेंट हो जाएंगे। उसके आगे फिर जो एब्रीवेशंस हैं उनके बारे में बताया गया है, उसके आगे क्लास वन क्लास टू के बारे में बताया गया है और उसमें थोड़ी सी चेंजिंग यहाँ पर हुई है, बट उसके आगे जो है वो क्लास सी के बारे में बताया गया है। तो वो आपको यहाँ पे हम शॉर्ट तरीके से प्रोवाइड करवा रहे हैं कि क्लास सी में जो है वो क्या क्या आपको देखने को मिलेगा। क्लास सी में पब्लिक सर्विस कमीशन पहले ही लेक्चर कैडर की पोस्टें जो है वो कंडक्ट करवाता है, जिसमें एक एग्ज़ाम जो उनका लिया जाता था उसमें भी नेगेटिव मार्किंग होती थी और क्वालिफाइंग मार्क्स जो है उसमें भी रखे जाते थे। तो अभी इसमें थोड़ा सा चेंज यहाँ पर किया गया है, जो कि क्लास सी में जो भी अपकमिंग पोस्टें होंगी सभी के लिए इम्प्लीमेंट होगा। तो पेपर वन की यहाँ पर बात करें, जो एग्ज़ाम है आपका ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड से हो सकता है। जो ऑनलाइन मोड है उसको हम सीबीटी बोलते हैं, computer based test. Himachal Pradesh में इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि सभी का एग्ज़ाम जो है वो जो सीबीटी है उसके टाइप से ले सकें। मोस्टली आप मान के चलें कि जो आपका एग्ज़ाम होगा वो ऑफलाइन मोड में होगा।
पेपर वन में आपको जो है वो हंड्रेड क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि हंड्रेड मार्क्स जो वो कैरी करेंगे, जिसमें टाइम की बात करें तो वन आवर आपको यहाँ पे मिलेगा जो काफ़ी हेल्प आपको करने वाला है। टाइम काफ़ी है, वन आवर में हंड्रेड क्वेश्चन जब सॉल्व हो जा हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी है, तो जो आपको क्वेश्चन आते हैं वही आप यहाँ पे अटैम्प्ट करेंगे। और यहाँ पर जो सिलेबस है वो फोर कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है, जिसमें general knowledge of Himachal Pradesh thirty marks carry करेंगे और general knowledge of national international affairs ये भी थर्टी मार्क्स जो है वो कैरी करेंगे। इसके साथ साथ जो लैंग्वेजेस हैं वो दोनों ही यहाँ पर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगी, दोनों से जो है बीस बीस क्वेश्चन आपको जो पेपर वन में देखने को मिलेगा। तो ये जो चार सब्जेक्ट हैं यहाँ पर एच पी जी की आपको अच्छे से यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा। साथ में करंट अफेयर्स जो जनरल नॉलेज है, करंट अफेयर्स यहाँ पर इंक्लूड रहेगा। नेशनल इंटरनेशनल जो जीके रहता है, ठीक है, वो इसमें जो है वो इंक्लूड रहेगा। पेपर वन की सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये एक जस्ट क्वालिफाइंग जो है वो एक पेपर है, मीन्स कि आपको इसमें जो थर्टी फाइव परसेंट जो है मार्क्स लेने पड़ेंगे। मेरिट में जो है ये मार्क्स काउंट नहीं होंगे, कब काउंट होंगे उसकी इन्फॉर्मेशन भी आगे इसमें दी हुई है, वो भी आपको हम शेयर करेंगे। आप यहाँ से मान के चलें कि जो पेपर वन है ये क्वालिफाइंग पेपर है, जिसमें आपको थर्टी फाइव परसेंट जो मार्क्स लेने पड़ेंगे। सौ क्वेश्चन आपको मिलेंगे, जिसमें पैंतीस क्वेश्चन जो आपने ठीक करने हैं। इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगी, कितने परसेंट जो है नेगेटिव मार्किंग होगी, पॉइंट टू फाइव होगी या फिर पॉइंट थ्री थ्री होगी, मीन्स कि वन थर्ड होगी या फिर वन फोर्थ होगी, अभी ये जो है वो क्लियर नहीं है। बट मोस्टली आपको जो है वो क्लास सी में वन फोर्थ जो है वो यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग देखने को मिलती है। इसका मतलब ये होता है कि चार क्वेश्चनों के ऊपर जो है आपको यहाँ पर आपका एक मार्क्स यहाँ पर कटेगा। अगर आपके जो है वो चार क्वेश्चंस यहाँ पर रॉन्ग होते हैं तो एक मार्क्स जो आपका कट जाएगा। आगे पेपर टू, पेपर टू जो है वो सब्जेक्टिव रहेगा। जिस भी एग्ज़ाम की आप जो है वो प्रिपरेशन कर रहे हैं, मीन्स कि जिसका एग्ज़ाम आप देंगे तो सब्जेक्टिव भी उसमें इंक्लूड रहेगा। मीन्स कि पेपर टू जो आपका होगा जिसमें आपको हंड्रेड क्वेश्चंस मिलेंगे और टू आवर्स उसमें टाइम मिलेगा। तो सबसे बड़ा बेनिफिट ये है पब्लिक सर्विस कमीशन और स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में। पब्लिक सर्विस कमीशन में आपको यहाँ पर टाइम ठीक दिया गया है, मीन्स कि जिनको पेपर आता है वो आराम से जो है वो अगर एक प्रॉपर पैटर्न में जो है वो पेपर को सॉल्व करते हैं तो आराम से जो है वो पूरा उसको अटैम्प्ट कर लेंगे। एमसीक्यू रहेंगे दोनों ही पेपर वन पेपर टू, जिसमें जो पेपर टू है उसमें टू आवर आपको मिलेंगे। एक ही दिन में दोनों एग्ज़ाम यहाँ पर कंडक्ट हो जाएंगे, मॉर्निंग और इवनिंग सेशन में। तो ऐसा नहीं है कि पेपर आपका वन होगा उसके बाद कुछ दिनों के बाद पेपर टू होगा, तो ऐसी कोई भी कंडीशन नहीं है। एक ही दिन जो आपके ये दोनों ही पेपर इसमें हो जाएंगे। पेपर टू सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे रहने वाला है, क्योंकि पेपर वन सिर्फ जो है एक क्वालिफाइंग पेपर है, जिसमें आपको हंड्रेड में से थर्टी फाइव क्वेश्चन जो वो ठीक करने हैं, जिसमें नेगेटिव मार्किंग इंक्लूडेड है। पेपर टू मेरिट बेस है, इसमें जो आपकी सिलेक्शन है वो डिपेंड करेगी। पेपर टू में जो भी आपकी स्कोरिंग होगी उसी के ऊपर जो है मेरिट बनेगी।
इन कंडीशन पेपर टू में अगर मान लो किसी दो स्टूडेंट्स के जो है मार्क्स इक्वल होते हैं तब पेपर वन के जो मार्क्स हैं यहाँ पर इंक्लूड होंगे, मीन्स कि वो भी काउंट किए जाएंगे। बट पेपर वन सिर्फ जो है वो एक क्या है, एक क्वालिफाइंग पेपर है। मान लो पेपर वन पेपर टू दोनों में जो किसी स्टूडेंट्स के मार्क्स इक्वल होते हैं तो थर्ड कंडीशन जो उनकी एज है जो बड़ा होगा उसको यहाँ पर फर्स्ट प्रेफरेंस मिलेगी। मान लो थर्ड कंडीशन भी यहाँ पर इक्वल हो जाती है तो फोर्थ जो उनके एसेंशियल क्वालिफिकेशंस के मार्क्स हैं वो यहाँ पर काउंट किए जाएंगे। तो इतनी कंडीशन जो है वो किसी भी दो स्टूडेंट्स की इक्वल नहीं होती है, बट फिर भी यहाँ पर जो है सारी मेंशन की गई हैं। तो पेपर टू जो है वो आपकी मेरिट डिसाइड करेगा। मेरिट के बाद आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहाँ पर होगी। फिफ्टीन मार्क्स यहाँ पर काउंट नहीं होंगे, बट फिर भी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहाँ पर होगी। और अब जो है वो यहाँ पर जो रेशियो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का वो भी कम किया गया है। मान लो एक से लेकर पाँच के बीच में पोस्टें निकलती हैं पब्लिक सर्विस कमीशन से, तो one ratio two plus two का जो है यहाँ पर रेशो लिया जाएगा। मीन्स कि मान लो पाँच पोस्टें निकलती हैं तो लगभग बारह स्टूडेंट जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाए जाएंगे। और इसके अलावा छः से अतिरिक्त पोस्टें होती हैं तो लगभग वन रेशो टू के अकॉर्डिंग जो यहाँ पर स्टूडेंट्स बुलाए जाएंगे। मीन्स कि एक पोस्ट के ऊपर दो स्टूडेंट्स जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाए जाएंगे। तो ये पूरा प्रोसीजर अभी अपकमिंग जो recruitment होगी पब्लिक सर्विस कमीशन से उसमें रहेगी। I hope आपको आज की इन्फॉर्मेशन जब पसंद आई होगी। कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट में हमें पूछ सकते हैं, आपको उसका आंसर जो है वो मिल जाएगा। इसके साथ साथ हमारे अलग प्लेटफॉर्म के ऊपर जो है वो लाइव क्लासेस के कोर्स बैचेस भी चलते हैं, जिसमें प्रॉपर ऐप के थ्रू जो आपको क्लासेस प्रोवाइड हो जाती हैं, जिसमें आपको JBT commission, TGT, arts commission, medical commission, drawing master commission सभी में जो है वो लाइव क्लासेस के बैच मिल जाएंगे। आपको यहाँ पर जो नंबर दिए गए हैं आप उनके थ्रू भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, पूरी डिटेल आपको शेयर हो जाएगी। इसके साथ साथ लेक्चर कैडर में जो पीजीटी हिस्ट्री है उसके सब्जेक्टिव नोट्स भी आपको यहाँ पर जो है वो अफोर्डेबल चार्जेस पर प्रोवाइड हो जाएंगे। सभी कोर्सेज में जो अफोर्डेबल चार्जेस रहता है, डिटेल आपको यहाँ पर दी गई है, आप हमारे से जो है कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। I hope आपको आज की इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।